देश दुनिय की छोटी बड़ी खबरों के साथ राशनातीक और मनरंचन की सारी खबरे देखिए सिर्फ खटपट नियूस पर हमारे चैनल को सब्स्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें साथी साथ वेल आइकोन दबाना ना भूले खटपट नियूस खबरे थोड़ा हटे मोधी कैबिनेट में डॉक्टर रमन सिंग को जगम मिलने की चर्चा है इसको लेकर स्थिती को खुद डॉक्टर रमन सिंग ने साफ किया शनिवार को राइपूर में पूर्व मंतरी राजेस मुनत के धरना प्रदर्शन में शामिल होने डॉक्टर रमन सिंग गैद है यहाँ मीडिया ने मोधी कैबिनेट पर सवाल किया तो अपनी स्थिती को लेकर डॉक्टर रमन सिंग ने जवाब दिया दिली जाकर मोधी मंतरी मंडल में शामिल होनी के बात पर डॉक्टर रमन सिंग ने कह दिया कि मैं 36गड में ही अच्छा लगता हूँ और 36गड मुझे अच्छा लगता है कॉंग्रेस नेता मंतरी मडल में जंगा मिलने की बात कर रहे है यह पूछे जाने पर डॉक्टर रमन सिंग ने कहा कि कॉंग्रेस के नेता तो यही चाहते है 36 गड़ में बहुत से योगी लोग हैं उन्हें स्थान मिल सकता है ये कहते हुए डॉक्टर रमन ने बड़ा संकेत दिया है कि मोधी कैबिनेट में प्रदेश के लोगों को जगा मिल सकती है दो दिन पहले ही प्रदेश भाजपा के बड़े नेता सांसद कुछ विधायक और पार्टी के अध्यक्ष नेता प्रतिपक्ष दिल्ली गए थे कहा जा रहा है कि प्रदेश से किसी सांसद को मोधी कैबिनेट में जगा दिये जाने की लॉंबिंग की जा रही है सांसद विधाय बगेल और गुहाराम अजगले की नामों की चर्चा हो रही है एस मामले में बयान देते हुए प्रदेश के मुख्य मंतरी भुपेश बगेल ने कहा था कि 10 से 11 सांसद भाजपा को यहां से मिलते हैं मगर कभी कैबिनेट मंतरी यहां से नहीं रहे कॉंग्रेस के वक्त में 36 गड़ से कैबिनेट मंतरी हुआ करते थे बेरा रिपोर्ट खटपट न्यूज राइपुर